हेलो दोस्तों, मैं यशवंत स्वागत करता हूं आपका मेरे YouTube channel yes NEEV coaching institute पर। तो आज का हमारा जो रहेगा टॉपिक वही आपका डीजल मैकेनिक की जो टेस्ट सीरीज़ चल रही थी, है ना। स्पेशली हम अभी ये चला रहे थे M P I T I training officer के लिए, है ना। बाकी ITI diesel mechanic के आईटीआई के लिए जो फुल क्वेश्चन आप कह सकते हैं, क्वेश्चन बैंक एक तरह से, ये कंप्लीट क्वेश्चन बैंक में आपको ये करा रहा हूँ, है ना। इसमें हर एक टॉपिक से, जैसे आपने कुछ देखा होगा कि जैसे आपने टॉपिक क्लियर किए होंगे, टॉपिक कवर किए होंगे जब आपने स्टडी किया होगा तो, है ना, नहीं भी किया होगा तो मैं उसको प्रॉपरली उसे समझा रहा हूँ, है ना। हर क्वेश्चन को लेकर उसको डिटेल में मैं ब्रीफली बता देता हूँ, ताकि आपका यदि टॉपिक क्लियर नहीं भी है तो वो एक तरह से आपको प्रॉपरली समझ आ जाए, है ना। तो जो न्यू हैं उनके लिए भी अच्छे तरह से समझ सकते हैं, है ना। इन शॉर्ट वे में और बेस्ट वे में मैं आपको क्लियर करा देता हूँ, है ना। और तो ये रहेंगे हमारे जैसे जो भी टॉपिक रहते हैं, है ना, जैसे अब कूलिंग सिस्टम हो गया, लुब्रिकेशन सिस्टम हो गया, है ना, उसके जो कहते हैं पार्ट्स, इंजन पार्ट्स के बारे में, या ना पूरा आईटीआई का जो एक सिलेबस रहता है, कंप्लीट सिलेबस, जो जो टॉपिक रहते हैं उसके ऊपर ही जो क्वेश्चन निकल कर आते हैं, बेस्ट क्वेश्चन, ठीक है, वो मैंने यहाँ पर इंक्लूड किए हुए हैं ताकि आपको आप प्रैक्टिस कर सकें उससे, है ना। और प्रैक्टिस के साथ साथ आप उसको जो है आ, सीख सकें, है ना, और प्रैक्टिस लगा सकें, प्रैक्टिस कर सकें, ठीक है। तो ये हमारी जो है test series seventeen diesel mechanic की, ठीक है जी। तो आज हम देखेंगे, प्रीवियस वीडियो में मैंने जैसा कि देखा और आपको कंप्लीट कराया है, इसमें क्या लुब्रिकेशन सिस्टम, है ना, और और क्या करा चुका हूँ इसमें लुब्रिकेशन सिस्टम के साथ, कूलिंग सिस्टम हो गया है, लुब्रिकेशन सिस्टम हो गया है, ठीक है, और काफ़ी वेरियस टॉपिक्स कंप्लीट कर चुका हूँ मैं। तो आप प्रीवियस वीडियो भी यदि अभी तक आपने नहीं देखा हुआ है तो एक बार जाकर आप देखें, ठीक है। और इम्पोर्टेंट बात ये कि यदि आप मेरे चैनल पर अभी तक नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आज का फर्स्ट क्वेश्चन को लेकर आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन होगा, देखते हैं। पूछा गया है valve which electronic units gives signal to operate IAC valve, ठीक है। इससे पहले भी हमने जो है डिस्कस किया हुआ था प्रीवियस क्वेश्चन में, तो आज मैं इसको कंप्लीट करा देता हूँ, ठीक है। देखिए क्या पूछा गया है, which electronic units gives signal to operate IAC valve. Valve संचालित IAC valve, ये जो है IAC valve, IAC valve क्या होता है अभी समझाता हूँ आगे। IAC valve को संचालित करने के लिए कौन सी इलेक्ट्रॉनिक इकाई संकेत देती है, ठीक है, इतना समझ में आया, ठीक है। अब जो मैंने फ्यूल सिस्टम आपको बताया हुआ था ना, उसमें ही कुछ आगे मैं आपको बता देता हूँ।
चलिए इसका आंसर मैं पहले बता देता हूँ आपको, ई सी एम, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो आप ले सकते हैं। तो इसका आंसर होगा which electronic units gives signal to operate I A C valve. I A C valve संचालित करने के लिए कौन सी इलेक्ट्रॉनिक इकाई संकेत देती है? तो आंसर होगा ई सी एम। चलिए आपको इसको मैं थोड़ा सा विस्तार में समझा देता हूँ। देखिए IAC valve क्या होता है। IAC valve, IAC valve कुछ इस तरह से होता है। अब ये आ, शायद मैंने फर्स्ट या सेकंड वीडियो में ही आपको कुछ थ्रोटल वाल्व के बारे में बताया हुआ था। जब हम वाल्व पढ़ रहे थे, इनलेट वाल्व और एग्जॉस्ट वाल्व के बारे में हम डिस्क्राइब पढ़ रहे थे, उस समय मैंने आपको एक थ्रोटल वाल्व के बारे में भी बताया हुआ था। तो वो थ्रोटल वाल्व ये है, ये जो बना हुआ है इसे बोलते हैं। एक थ्रोटल वाल्व होता है, जैसे कि मान लीजिए ये एक पाइप है, ठीक है, इसको मैं समझा देता हूँ। मान लीजिए ये एक पाइप है और ये पाइप हो गया, और इसके बीच में जैसे अब यहाँ से पानी आ रहा है, यहाँ से पानी आ रहा है, और एक हम बीच में वॉल्व लगा देते हैं, ठीक है, ऐसा करके, ठीक है, तो ये पानी इस साइड नहीं जा पाएगा। लेकिन इसको हम, ये जो पानी आ रहा है इसको, ये वॉल्व जो यहाँ लगा हुआ था हम ऐसा सीधा खोल देते हैं इसको, ठीक है। वॉल्व जो लगा हुआ था, एक जो वॉल्व लगा हुआ था इसको पहले ऐसा लगा हुआ था, ठीक है, और अब इसको हम ऐसा खोल देते हैं तो पानी यहाँ से जाने लगेगा, है ना। ये जो पानी है यहाँ से ऐसे जाने लगेगा, ठीक है। तो यही हो गया, ये जो हमारा ब्लू कलर में है इसी को हम बोलेंगे थ्रोटल वॉल्व, ठीक है, यही हमारा हो जाता है थ्रोटल वॉल्व। तो ये कुछ इस तरह से है, ये लगा हुआ होता है। जैसे अभी ये जो है क्लोज्ड में है, ठीक है, क्लोज्ड इसकी अवस्था है, ओके, क्लोज्ड अवस्था में है। तो अभी जैसे ये ऐसा है, और फिर जब इसको ऐसा सीधा कर दिया जाएगा तो यहाँ से एयर जाने लगी। अब आगे मैं इसको ब्रीफली समझाता हूँ क्या होता है, ठीक है, चलिए देखते हैं क्या होता है IAC valve. और ये जो होता है अभी मैं common rail CRDI समझाऊंगा, उसमें आगे आएगा। तो देखिए क्या होता है, जब भी इससे पहले जैसे क्या होता है, जब आप स्टार्ट कर देते हैं गाड़ी को, ठीक है, कोई भी बाइक हो गई या कोई भी इंजन हो गया, इंजन को आपने स्टार्ट कर दिया और आप रेस दे रहे हैं, है ना, इंजन को आपने स्टार्ट कर दिया और आपने रेस दे रहे हैं। रेस देंगे जब तक तो आपका जो है इंजन प्रॉपरली आपका वर्क करेगा, ठीक है, प्रॉपरली आपका वर्क करेगा, उसमें मतलब ठीक है इंजन चलता रहेगा। क्यों? क्योंकि आप उसमें रेस दे रहे हैं तो रेस दे रहे हैं तो क्यों वर्क करेगा? क्योंकि जैसा कि मैंने पूरा इंजन का सिस्टम समझाया हुआ था, रेस देंगे, है ना, पिस्टन वर्क करेगा, पिस्टन यहाँ से पावर जनरेट होगी, पावर जनरेट होगी तो ये रन करेगा, ठीक है।
लेकिन मान लीजिए अब आप रेस दे रहे हैं, रेस दे रहे हैं, रेस दे रहे हैं तभी तो इसमें मतलब ये थ्रोटल वाल्व ओपन कर रहे हैं, तभी तो एयर और पेट्रोल का मिक्सचर अंदर जा रहा है, है ना, तभी इंजन चल रहा है। अब मान लीजिए यदि ये वॉल्व बंद कर दिया जाए, है ना, ये वॉल्व बंद कर दिया जाए और एयर पेट्रोल, ये नहीं, मान लीजिए यहाँ पर कोई है, ठीक है, यहाँ पर इंजन है, ठीक है, ये मान लीजिए इंजन है, ओके। अब यहाँ पर एक लगा हुआ है थ्रोटल वॉल्व लगा हुआ होता है। अब आपने एक यही है, मान लीजिए बाइक है, बाइक का ये हो गया आपका रेसिंग वाला। अब यहाँ से इसको आपने तेज़ किया, ये थ्रोटल वॉल्व हो गया आपका, है ना, मैं अच्छे से बना देता हूँ। ये आपका हो गया रेस के लिए बाइक का, है ना, और ये कनेक्टेड हुआ एक थ्रोटल वॉल्व से, थ्रोटल वॉल्व ऐसा कुछ, ठीक है। अब इसके बीच में यहाँ से एयर पेट्रोल का मिक्सर यहाँ से जा रहा है, ये बीच में लगा हुआ है थ्रोटल वॉल्व, ठीक। अब हमने क्या किया, यहाँ से रेस दिया, ठीक है, रेस दिया तो ये थ्रोटल वॉल्व जो ऐसा हो खुल जाएगा, थोड़ा सा ऐसा खुल जाएगा, तो ये एयर ये थोड़ा ऐसा ऐसा टेढ़े में खुल जाएगा, तो यहाँ से एयर और पेट्रोल इस साइड जाने लगेगा, और जितने आप यहाँ पर रेस देंगे उतना ही ये ऐसा सीधा होता जाएगा। ये हो गया सीधा, इसका मतलब ये ये पूरा खुल गया। जब पूरी फुल रेस दे देंगे तो ये पूरा सीधा ऐसा हो जाएगा, तो पूरा एयर पेट्रोल बहुत तेज़ी से अंदर जाने लगेगा यहाँ पर, ठीक है, पिस्टन में जाने लगेगा, तब जाके यहाँ पर पिस्टन में क्रिया होगी और वो पावर जनरेट होते जाएगी, है ना। तो मान लीजिए यदि आपने ये थ्रोटल वॉल्व बिल्कुल क्लोज़ कर दिया तो यहाँ पर एयर फॉर एयर फॉर पेट्रोल जो जाएगा ही नहीं, है ना, तो जाएगा नहीं तो क्या होगा, बाइक आपकी बंद हो जाएगी, क्योंकि एयर और पेट्रोल का मिक्सर नहीं जाएगा तो वो बंद हो जाएगी। उसी तरह से ये है IAC valve कि यदि ये थ्रोटल वॉल्व लगा हुआ है यहाँ पर, इसमें यदि आपने यहाँ से एयर को नहीं जाने दिया, एयर जाने के लिए बेसिकली IAC का वॉल्व का हम यूज़ करते हैं, है ना, बाइक्स में जो होता है, सॉरी ये जो हम इंजन में जब यूज़ करते हैं वहाँ पर, ठीक है, पूरा जो अपनी प्रोसेस यूनिट रहती है उसमें जब हम यूज़ करते हैं तो एयर यहाँ यदि नहीं जाएगी, सीधा नहीं जाएगी, तो होगा ये क्या कि इंजन बंद हो जाएगा। तो क्या होता है, जब हमने इसको बिल्कुल क्लोज स्थिति में रखा हुआ है, है ना, तो इसको हमने क्लोज स्थिति में रखा हुआ है तो होगा ये कि यहाँ से एयर नहीं जाएगी। जब एयर नहीं जाएगी तो क्या करेंगे, तो एयर को मान लीजिए आपने रेस देना बंद कर दिया, ठीक है, अब दे रेस तो देते नहीं रहेंगे हमेशा, ठीक है, रेस देना बंद कर दिया तो क्या करेंगे, अब वो कंटिन्यूसली कैसे रहती है कि वो चालू रहती है, आपने रेस देना छोड़ दिया, जैसे बाइक भी कभी आपने स्टार्ट किया होगा, स्टार्ट करके बस छोड़ दिए, है ना, कार भी देखे होंगे आपने, कार को स्टार्ट किए और आपने छोड़ दिए, तो वो कंटिन्यू चालू कैसे रहती है, ठीक है, तो वो खड़ी रहेगी एक आइडल आइडल स्थिति में वो खड़ी रहेगी वहाँ पर, ठीक है। तो वो नॉर्मली वो चालू क्यों रहेगी, कंटिन्यूसली चालू कैसे रहेगी? वो ऐसे रहेगी कि उसमें जब एयर नहीं जा रही है, आपने यहाँ पर लगा दिए है थ्रोटल वॉल्व लगा दिया इसको, अब एयर तो जा नहीं रही है, फिर भी क्या किया जाएगा उसमें कि एक IAC valve लगाया जाता है। IAC valve ये होता है, ठीक है। इस पूरे के सिस्टम को कहते हैं हम IAC valve. अब इसमें कैसे कैसे जाएगा देखिए, थ्रोटल वाल्व क्लोज कर दिया, एयर को हम यहाँ से गुजारेंगे, ठीक, यहाँ से ऐसा गुजारेंगे नॉर्मली, ताकि इंजन को कंटिन्यूसली एयर मिलते रहे और वो स्टार्ट एक आइडल स्टार्ट पे रहे, ठीक है, स्टार्ट उसको रहे, ठीक, रेस दिए बिना ही स्टार्ट कंडीशन में रहे, ठीक है। तो ये इस तरह की इसकी वर्किंग प्रोसेस होती है। थोड़े से इसके पॉइंट्स के बारे में हम जानते हैं क्या किसको बोलते हैं। फर्स्ट वॉल्व असेंबली हो गई, वन नंबर कहाँ है, ये पूरा वॉल्व असेंबली हो गई आपकी, ठीक है। वॉल्व कैसा होता है, ये असेंबली होती है, ओके। अब इसको बोलते हैं I A C. I A C valve का फुल फॉर्म होता है idle air control. Air control कर रहे हैं हम इससे, आइडल एयर कंट्रोल वॉल्व, ठीक, इसे बोलते हैं। अब सेकंड क्या है, बॉडी असेंबली, ये थ्रोटल बॉडी असेंबली ये आपकी होती है बॉटल, ये बॉडी असेंबली हो गई, ठीक है। थर्ड हो गया वॉल्व, वॉल्व थ्रोटल वॉल्व, इसको बोला जाता है क्या, थ्रोटल वॉल्व। उसके बाद हो गया पिंटल IAC valve, कहाँ पर है, फोर्थ नंबर ये है ना। इसी के ज़रिए तो हम यहाँ से जब इसको ओपन जितनी एयर भेजना है भेजेंगे किसके द्वारा, ये जो ए लगा हुआ था है ई सी यू के द्वारा, बताता हूँ अभी आगे, ठीक है। और अब मैंने नाम इसलिए स्टार्टिंग में नहीं बताया क्योंकि मैं नाम बता भी देता तो कोई मतलब नहीं, इसलिए मैंने पहले समझा दिया किस चीज़ से क्या होता है, उसके बाद अब नाम बता रहा हूँ तो ऑटोमेटिकली आपके माइंड में रहेगा, ठीक है। IAC valve जिसके द्वारा हम इसको एयर्स को कंट्रोल करते हैं, और ए मतलब कि ये, ये जो है क्या है, इलेक्ट्रिकल इनपुट सिग्नल, मतलब यहाँ से ये है ई सी एम, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिकल ई सी एम होता है, एक ई सी एम लगा हुआ होता है, यही संकेत करता है, तब जाके ये वॉल्व ओपन होता है, ठीक है। यही पूरे इसको मैनेज करता है, है ना। सेंसर लगे हुए होते हैं, ये सेंसर के द्वारा ये वर्क करता है, ओके। तो ये इसको, ठीक है, इसको कहेगा सेंसर जो रहते हैं, ठीक, तब जाके आगे वर्क करता है। चलिए, ये होता है एयर इनलेट। बी ये कहाँ पर है, बी, बी कहाँ पर है, ये एयर इनलेट, जैसे कि यहाँ से एयर इनलेट अंदर जाती है, इसको वॉल्व को खोल दो तो यहाँ से सीधे जाती रहती है, कोई इशू नहीं। लेकिन जब हमने रेस देना बंद किया, गाड़ी को स्टार्ट कर दिया और रेस दिया एक बार और फिर उसे रेस देना बंद कर दिया, लेकिन गाड़ी चालू रहती है, तो गाड़ी चालू रहती है तो वो एयर यहाँ से जाती रहती है, ठीक। और ये सेंसर के द्वारा ही पूरा परफॉर्म करती है, ठीक है।
चलिए ठीक है, ये होता है IAC valve. तो इसका आंसर क्या हो गया आपका, ई सी एम द्वारा। क्या पूछा गया अब, विच इलेक्ट्रॉनिक यूनिट, कौन सी इलेक्ट्रॉनिक यूनिट जो है to gives signal to operate IAC valve, IAC valve को ऑपरेट करने के लिए कौन सी इलेक्ट्रॉनिक यूनिट सिग्नल देती है। तो देख लीजिए इसको कौन देती है सिग्नल, ये ई सी एम है ना, ई सी एम सिग्नल देती है IAC valve को ऑपरेट करने के लिए कि अब आपको वर्क करना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। पूछा गया है where is the pressure discharge valve fitted in CRDI fuel system. अब CRDI fuel system क्या होता है थोड़ा सा समझते हैं। इसका आंसर मैं बता देता हूँ पहले। CRDI का फुल फॉर्म जो होता है कॉमन रेल डायरेक्ट इंजेक्शन, ठीक है, डायरेक्ट इंजेक्ट कह सकते हैं आप, ठीक, फ्यूल सिस्टम। चलिए स्टार्टिंग करते हैं, अब इस पर थोड़ा सा समझते हैं, इसका आंसर हो जाएगा ये, ठीक। Where is the pressure discharge valve fitted in CRDI fuel system. CRDI ईंधन प्रणाली में प्रेशर डिस्चार्ज वाल्व कहाँ लगाया होता है। क्वेश्चन समझ नहीं आ रहा होगा लेकिन अभी मैं आगे समझाऊंगा तो ये क्वेश्चन ऑटोमेटिकली बन जाएगा। ये होता है आपका पूरा CRDI, ठीक, मैकेनिज्म। अब समझाता हूँ इसका थोड़ा सा, इसमें थोड़ा सा मैं जल्दी करूँगा क्योंकि वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाएगा। सेपरेट वीडियो बना के इसका भी मैं अपलोड करूँगा, जैसे कि हर वीडियो के बाद मैं एक प्लेलिस्ट में डाल देता हूँ एक सेपरेट वीडियो बना कर हर टॉपिक का डालेंगे आप CRDI तो वो आ जाएगा। NEEV कोचिंग इंस्टीट्यूट आप डाल दीजिए, CRDI NEEV coaching institute, ये आ जाएगा। चलिए इसमें सबसे पहले तो क्या होता है, ये CRDI क्या होता है, कॉमन रेल है ना, डायरेक्ट इंजेक्ट इंजेक्ट सिस्टम, ठीक है। तो क्या होगा इसका, हम जैसे मान लीजिए अभी कोई पिस्टन है और कोई डीजल मैकेनिज्म हमारे पास डीजल इंजन का, अब उसमें हमें उसका फ्यूल को इंजेक्ट कराना है क्योंकि इंजेक्टर लगे होते हैं, ठीक है ना, डीजल इंजन में इंजेक्टर लगा हुआ होता है। तो ये है इंजेक्टर, ये इंजेक्टर, ठीक है। तो मतलब यहाँ पर जो लगे होंगे क्या, पिस्टन लगे होंगे, सॉरी यहाँ पर जो है ये सिलेंडर आपके होंगे, ठीक है, इस तरह से ये सिलेंडर लगे होंगे। इन सिलेंडर के अंदर ही क्या हो रहा होगा, यहाँ पर एक लगा होगा इनलेट वाल्व, एग्जॉस्ट वाल्व, और यहाँ पर पिस्टन वर्क कर रहा होगा और ये ऊपर से इंजेक्ट हो रहा है ऑयल, ठीक है, ये अपना डीजल, ठीक, यहाँ से, तो इस तरह से, ठीक है, इनलेट होंगे, यहाँ से एग्जॉस्ट होगा, ये इंजेक्ट होगा, ठीक है। अब ये इंजेक्ट कब होगा, कैसे होगा, इसका निर्धारण कौन करेगा, पहले क्या हुआ करता था, अभी मैं अब क्या होता है, ये सभी मैं चीज़ें बता देता हूँ, ठीक है। अब क्या हो रहा है इसमें कि C R D I C R D I पर आधारित जो पूरा ये मैकेनिज्म होता है, ठीक है, कब इंजेक्ट करना है, कितने प्रेशर पे इंजेक्ट करना है, है ना। ये भी एक इंजेक्टर सिस्टम, यूनिट इंजेक्टर रहता है कि इंजेक्टर पहले देखिए अभी CRDI है ना, बी एस थ्री जो मॉडल आने लगे, बाइक्स के रहते हैं, कार्स के मतलब जो रहते हैं, पहले बी एस थ्री से ही स्टार्ट हो गए थे CRDI वाले इंजन तो, है ना, इंजेक्टर, ये पूरा प्रोसेस तो ऑलरेडी बी एस फोर में भी है, है ना। देखिए तो क्या होता है, अब इसमें इसकी वर्किंग थोड़ा सा समझते हैं हम। सबसे पहले थोड़ा सा इसके पार्ट्स देख लेते हैं कि ये फ्यूल टैंक हो गया है, हाई प्रेशर पंप का, का काम रहता है, फ़िल्टर होता है, और ये सेंसर, ये होती है मैन, इसका दिमाग कह सकते हैं, ब्रेन कह सकते हैं, इसे बोलते हैं हम ई सी यू। ये होता है पूरे इसका ब्रेन कह सकते हैं, ठीक है। CRDI सिस्टम का मेन जो होता है यही कहता है, इसी को इसी इसी के द्वारा पता चलता है कब इंजेक्ट होना है, कि कब कितना प्रेशर यहाँ पर मेंटेन करना है, है कितने प्रेशर यहाँ पर मेंटेन में आके कितना इंजेक्ट करना है, कितने समय करना है, ठीक है। ये सभी काम होता है पूरा control unit, electronic control unit E C U का, ठीक है, मेन इसी का काम होता है। और ये इंजेक्टर हैं, ठीक है, और ये रेल प्रेशर सेंसर होता है, कॉमन रेल होता है, ये कॉमन रेल है, मतलब एक ट्यूब जैसा होता है, ठीक है, ट्यूब जैसा होता है, इसी के द्वारा यहाँ से फ्यूल निकलता है और यहाँ इंजेक्टर में हाई प्रेशर पर रिलीज़ हो जाता है, ठीक है, डायरेक्ट कहाँ पर, ये सिलेंडरों में, ठीक है, इस तरह से होता है। ये फ्यूल टैंक होता है, कॉमन रेल और प्रेशर रेगुलेटर होता है जिससे प्रेशर को रेगुलेट करते हैं। अब मैं थोड़ा सा समझा देता हूँ स्टार्टिंग से, चलिए। देखिए क्या होता है CRDI system. CRDI में फर्स्टली क्या होता है कि आपका एक फ्यूल टैंक होता है, ठीक है, जहाँ पर आपका फ्यूल भरा हुआ होता है। इस फ्यूल टैंक में ध्यान से समझिएगा, इस फ्यूल टैंक में आपका डीजल भरा हुआ है, ठीक है, डीज़ल भरा हुआ है। अब ये डीज़ल, ये नॉर्मली जो या तो आप पंप रहता है एक, है ना, जिसके द्वारा इलेक्ट्रॉनिकली ये यहाँ पर डीज़ल आ जाता है, ठीक है, आया। और फिर यहाँ पर लगा हुआ होता है एक फ़िल्टर, जिसके द्वारा वैसे ये इतना महीन होता है कि एकदम छान के, एकदम छान के इसको आगे फ्लो करता है, ठीक है, ये आगे, क्योंकि यहाँ पर जो है पेपर आप मान सकते हैं, टिश्यू पेपर या फिर और भी इतना महीन, इतना एकदम कि पूरा प्रॉपर छान देता है उसको, और फिर डीज़ल को आगर आगे इसको फॉरवर्ड करता है, ठीक। ये होता है फ़िल्टर। आया यहाँ से फ्यूल टैंक से, यहाँ से फ़िल्टर के द्वारा आया, फ़िल्टर में फ़िल्टर होकर डीज़ल और आगे बढ़ जाता है, ठीक है। यहाँ पर होते हैं गियर पंप, ठीक, इसके द्वारा आगे फ्यूल पड़ा, ये अपना डीज़ल आया, फ्यूल आया, ओके। अब यहाँ पर लगा हुआ होता है आपका हाई प्रेशर पंप। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो है प्रेशर बनाएंगे तभी तो इतनी प्रेशर से ही इंजेक्ट कराया जाता है डीज़ल, क्योंकि एयर तो ऑलरेडी जाता है यहाँ से, यहाँ से फ्यूल ही हम इंजेक्ट करते हैं तब जाके तो यहाँ कम्बसन होता है, है ना। हाई टेम्परेचर पे जब यहाँ पर हमने एयर को, सॉरी, यहाँ पर डीज़ल को यहाँ पर इंजेक्ट कराया तो यहाँ पर इसका कंबसन होगा। इसलिए हम यहाँ से हाई प्रेशर को ही रिलीज़ करते हैं, हाई प्रेशर पे डीजल को रिलीज़ करते हैं, तब जाके वहाँ पर कंबसन होता है, ठीक, पावर जनरेट होती है। तो यहाँ से हाई प्रेशर पंप लगा हुआ होता है एक, जिसके द्वारा जो ऑयल यहाँ से, जो फ्यूल यहाँ से आ रहा है, इसको हम कन्वर्ट करते हैं हाई प्रेशर पंप के द्वारा, ठीक है। हाई प्रेशर पंप के द्वारा यहाँ से इसको प्रेशराइज करते हैं बहुत, ठीक। फिर ये जाता है प्रेशर होकर यहाँ पर, ये होती है कॉमन रेल जिसमें कनेक्ट होते हैं आपके इस तरह से इंजेक्टर, ठीक है। ये कॉमन रेल होती है जिसको इंजेक्टर इस तरह से लगे हुए होते हैं, ठीक, इस तरह से लगे हुए होते हैं, ओके। चलिए, तो अब हम आए यहाँ पर रेल प्रेशर सेंसर। अब ये जो कॉमन रेल रहती है उसके एक साइड लगा रहता है रेल प्रेशर सेंसर, मतलब इसमें सेंसर पूरा वर्क चलता है, पूरा सेंसर पे ही वर्क होता है ये, ठीक है। तो रेल प्रेशर सेंसर ये होता है, एक साइड ये कॉमन रेल के एक साइड में लगा हुआ होता है रेल प्रेशर सेंसर, एक साइड लगा हुआ होता है रेल सॉरी प्रेशर रेगुलेटर, मतलब जो कि प्रेशर को रेगुलेट करता है, ठीक है। और ये आपका कॉमन रेल होता है। कॉमन रेल के यहाँ पर होता है क्या, इंजेक्टर, ठीक। तो अब ईसीयू का काम चालू होता है, ईसीयू का यही काम रहता है, ठीक है। ये जो है हर चीज़ में यहाँ पर जो जो भी हम प्रोसेस करके आए हैं, कब फ्यूल यहाँ से आ रहा है, है ना, ये तो आ गया, ठीक है, लेकिन आगे क्या होना है, कितना हाई प्रेशर करना है, ठीक है, कितना यहाँ जाएगा, यहाँ से कितना इसमें जाएगा, ये सभी काम इसमें पूरा रेगुलेट जो करता है पूरा ईसीयू का ही काम होता है हर चीज़ का। मतलब कि अब यहाँ से कितना फ्यूल अंदर आना है, ठीक है, ये फ़िल्टर फ़िल्टर के द्वारा यहाँ से जो कितना प्रेशर पे इसको आगे फॉरवर्ड करना है, ठीक है, कितना प्रेशर रखना है यहाँ पर, ठीक है, कितना प्रेशर रखना है और कितना फ्यूल यहाँ पर अंदर छोड़ना है, है ना, कंबसन के लिए। तो ये सभी रेगुलेट होता है ईसीयू के द्वारा। ईसीयू ही आ, आपने पढ़ा होगा कभी, थोड़ा सा सॉफ्टवेयर या टेक्निकल उसमें लाइन में होंगे तो एक आ, आ, ये नहीं रहता जैसे कि आ, कोई इन्फॉर्मेशन को पूरी कलेक्ट करके, ठीक है, ये होता है पूरी इन्फॉर्मेशन, यहाँ से इन्फॉर्मेशन आती है, ठीक है, इन्फॉर्मेशन कहीं से भी आती है तो ये ईसीयू कलेक्ट करता है और फिर जैसे मान लीजिए अब यहाँ पर कितनी नीड है प्रेशर की, तो वो इसको कलेक्ट करेगा सबसे पहले और फिर यहाँ से इसको रेगुलेट करके उतनी ही नीड पर यहाँ पर पहुँचाएगा, ठीक है। तो वो किसको पता है, केवल ईसीयू को ही पता है कि कितना फ्यूल अंदर पहुँचाना है और कितने प्रेशर पे पहुँचाना है। अब इसका प्रेशर, अब हाई प्रेशर पंप मतलब कि कितना बार, इसका प्रेशर इतना रहता है 2000 बार तक का इसको ये कर देता है, ठीक है, कन्वर्ट। ये जो नॉर्मली आता है यहाँ से इसको हाई प्रेशर मतलब कि 2000 बार तक का ये कन्वर्ट करके आगे यहाँ पर फॉरवर्ड करता है, ठीक है, फॉरवर्ड करता है इनमें, ठीक, तब जाके यहाँ से इतनी तेज़ी से इंजेक्ट करते हैं, ठीक है, मतलब यहाँ पर प्रेशर हमेशा मेंटेन रहता है, ठीक है। ये यहाँ से प्रेशर रेगुलेटर होता है किसके द्वारा, ई सी यू के द्वारा ही, ठीक है। तो ये था हमारा पूरा C R D I system. Video थोड़ा सा ज़्यादा लंबा हो जाएगा इसलिए मैंने थोड़ा सा इसको शॉर्ट में रखा है, बाकी ये कंप्लीट है, आपको बेहतर तरीके से इसमें समझ आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका आंसर जो है आप समझ में आएगा। Where is the pressure discharge valve fitted in the CRDI fuel system, मतलब कि पूछा जा रहा है कि pressure discharge, pressure discharge valve CRDI system में कहाँ फिट होता है। ये देखिए प्रेशर वॉल्व, ठीक है, कहाँ फिट होता है, कॉमन रेल पर। प्रेशर रेगुलेटर कहाँ फिट होता है, ये कॉमन रेल में। तो आंसर क्या होगा, कॉमन रेल में प्रेशर डिस्चार्ज या प्रेशर रेगुलेटर, ये, ठीक। इसमें थोड़ी सी एक और चीज़ रहती है कि जैसे ये पूरा आपका पेट जो डीजल आपका आया हुआ है और जो कुछ जैसे थोड़ा सा जो हो गया यहाँ पर चला गया, इंजेक्ट हो गया, बाकी जो बचता है वो भी डायरेक्ट फ्यूल टैंक में एक बार चला जाता है, बचा हुआ अमाउंट फ्यूल टैंक में वापस चला जाता है। ये थोड़ी सी एक लाइन थी जो याद आई है ना, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होता है, where is the pressure discharge valve fitted C R D I, C R D I fuel system में प्रेशर रेगुलेटर प्रेशर डिस्चार्ज कहाँ सिस्टम होता है, कॉमन रेल पे, ये देखिए ये, ठीक। तो इसका आंसर ये सिंपली आप समझ गए होंगे, ओके। इसका आंसर होगा कॉमन रेल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। How many fuel chamber are in H E U I. अब एच ई यू आई क्या होता है, एच ई यू आई भी एक यूनिट इंजेक्टर ही होता है, जैसे CRDI हो गया उसी तरह से इंजेक्टर की ही एक प्रणाली होती है। जैसे क्या होता है CRDI में हम CRDI का ही एक अपडेटेड वर्जन होता है, है ना, CRDI का ही एक अपडेटेड वर्जन होता है एच ई यू आई। अब इसमें क्या होता है, इसकी देखो जब यही आप पूछेंगे कि जब CRDI ही इतना अच्छा था कि ऑटोमेटिकली ई सी यू के द्वारा ही सब कुछ हो रहा है इसमें मेंटेन, तो फिर हमें एच ई यू आई लाने का, ये सिस्टम लाने की क्या ज़रूरत पड़ गई, है ना। होता ये है कि देखिए CRDI में ये होता है कि हमेशा ये जो प्रेशर है ना यहाँ पर बना हुआ ही रहता है, जिसके कारण हो सकता है इंजेक्टर डैमेज हो जाए, है ना, हमेशा प्रेशर बना ही हुआ रहता है इस कॉमन रेल में, जिसके कारण हमें एच ई यू आई को लेकर आना पड़ा। ये भी एक सिस्टम होता है, ठीक है। तो अब एच ई यू आई इसका फुल फॉर्म क्या होता है, इसका फुल फॉर्म याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। एच ई यू आई का फुल फॉर्म होता है hydro hydraulically activated electronically controlled unit injector, ठीक है। यूनिट इंजेक्टर जो होता है उसी का एक अपडेटेड वर्जन होता है ये। जैसे एक CRDI होता है, CRDI unit injector होता है, यूनिट इंजेक्टर के बाद CRDI और फिर एच ई यू आई।
हाइड्रोलिक का जो है हाइड्रोलिक प्रकार से उसमें दवा बना के रखा जाता है, ठीक है, ओके। तो ये होता है how how many fuel chamber are in H E U I, कितने कक्ष होते हैं? दो, ठीक है, इसका आंसर ये हो गया। चलिए, which is develop diesel pressure in CRDI engine, अभी बताया इसका आंसर ऑलरेडी आप बताएंगे, ई सी एम द्वारा, इंजेक्शन द्वारा, फ्यूल टैंक द्वारा या हाई प्रेशर पंप द्वारा। CRDI इंजन में प्रेशर डेवलप कौन करता है? इस डायग्राम को आप देखेंगे फिर से तो बताएंगे कि E C I C R D I engine में प्रेशर डेवलप कौन कर रहा है। ऑब्वियसली जो 2000 प्रेशर, जो 2000 बार का प्रेशर है, कौन हाई प्रेशर पंप ही तो डेवलप कर रहा है। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा आपका हाई प्रेशर पंप, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा how much maximum pressure develop by high pressure diesel pump in CRDI engine. Automatically आप बता देंगे अब इसका आंसर, है ना, ये इसका आंसर होगा सिंपल सा, ठीक है, जो कि बता चुका हूँ मैं। नेक्स्ट होगा कि which type of pump ensure in built and uniform deliver in all injector in diesel engine, है ना। अभी जो CRDI हमने इंजन पढ़ा हुआ है उसमें आपसे ये पूछा गया कि डीजल इंजन में सभी इंजेक्टर के लिए जो जितने भी इंजेक्टर लगे हुए होते हैं, ये ये इन इंजेक्टर, ये सभी जो इंजेक्टर लगे हुए होते हैं, ठीक है, उसमें निर्मित इंजेक्टर के लिए निर्मित और समान वितरण में कौन सा पंप निच्छादित होता है, मतलब कि कौन सा इन्वॉल्व होता है ना। तो कौन सा होता है इसमें? रोटरी टाइप पंप, ठीक है, रोटरी टाइप पंप इसका आंसर होगा, देखा होगा, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। What is the name of the governor in which, governor का सेपरेट वीडियो ला दूंगा मैं, ठीक है, अभी इसको बस थोड़ा सा समझ लीजिए। What is the name of the governor in which the control rack connected with counter weight floating lever. Floating lever मतलब जो फ्लोटिंग करता रहता है लीवर, ठीक है। गवर्नर का नाम क्या है जिसमें काउंटर वेट फ्लोटिंग लीवर से जुड़ा कंट्रोल रैक है, ठीक है। इसका आंसर है थोड़ा मैकेनिकल गवर्नर, इसको थोड़ा अभी देख लीजिए, बस आंसर याद कर लीजिए, बाकी मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा, ठीक है, काफ़ी वीडियो लंबा हो जाएगा बहुत। चलिए नेक्स्ट है which fuel related is with C ten number. ये तो ऑब्वियसली नॉर्मली आप यदि ITI या डिप्लोमा या फिर बी इंजीनियरिंग कुछ कर रहे हैं तो सी टेन ऑलरेडी आप जानते होंगे डीजल के लिए यूज़ होता है, ठीक है। सी टेन नंबर किसके लिए होता है? डीजल के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा where the diesel fuel is obtain, diesel ईंधन कहाँ से प्राप्त किया जाता है? वेजिटेबल ऑयल से या फिर एनिमल से या फिर सिंथेटिक तेल से या फिर क्रूड ऑयल से? बता देंगे आंसर आप, सिंपल है, क्रूड ऑयल से, ठीक है। क्या होगा इसका आंसर?
crude oil. चलिए देखते हैं। अब आपसे पूछा जा रहा है which fuel pipeline is provided with between fuel filter and injector. ईंधन फिल्टर और इंजेक्टर के बीच में कौन सी ईंधन पाइपलाइन प्रदान की जाती है? Suction pipe, pressure pipe, vacuum pipe या ओवरफ्लो। बताया हुआ था ओवरफ्लो जब होता है, है? तो पूछा जा रहा है कि which fuel pipeline is provided between fuel filter and injector. Answer क्या होगा? आंसर होगा आपका ओवरफ्लो पाइप। ठीक है, चलिए तो आज के लिए इतना ही। इतने ही क्वेश्चन थे हमारे जो है टेन क्वेश्चन रहते हैं डेली। हम एक टेस्ट सीरीज़ में टेन क्वेश्चन को ब्रीफली डिस्कस करते हैं और जो भी मेन क्वेश्चन रखते हैं, कुछ स्पेशल क्वेश्चन रखता हूँ। आज मैंने दो क्वेश्चन रख लिए, इसलिए कुछ ज़्यादा हम लोग का इसमें वीडियो लंबा हो गया है, है ना। यदि वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। और आ, आ, इसमें ये बताऊंगा कि आप चाहें तो इसके नोट्स बनाएं तो ये बेस्ट रहेगा। जो भी मैं बोलता हूँ उसे नोट करते चलिएगा। ठीक है, वीडियो को पॉज करके और आप देखते जाएं और उसे नोट्स बनाते जाएं, बेस्ट रहेगा आपके लिए, क्योंकि खुद से नोट्स बनाएंगे तो बहुत अच्छे से आपको याद रहेगा। चलिए आज के लिए इतना ही, थैंक यू.